अस्सलाम वालेकुम। इस सीरीज़ में हम डिस्कस कर रहे हैं वो इक्वेशंस जो रिड्यूस हो जाती हैं quadratic form में। सो, पिछली तीनों वीडियोस में हमने टाइप वन पहले डिस्कस की थी और उसके बाद टाइप टू और उसके बाद टाइप थ्री। आज हम टाइप फोर इक्वेशन डिस्कस करेंगे जो quadratic form में चेंज हो जाती है। सबसे पहले इसका स्ट्रक्चर किस तरह का होगा? इसका स्ट्रक्चर इस तरह का होगा जिसमें एक्सपोनेंशियल फंक्शन इन्वॉल्व हो, ठीक है। तो इस इक्वेशन को हम एक्सपोनेंशियल इक्वेशन भी कहते हैं, ठीक है। इस तरह का एक्सपोनेंशियल फंक्शन इसमें इन्वॉल्व होगा ए ऑफ एक्स, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास a is greater than zero है और a is not equal to one, एक ए ज़ीरो से भी ग्रेटर होगा और एक नॉट इक्वल टू वन भी होगा, ठीक है। ये हमारे पास एक्सपोनेंशियल फंक्शन है। इस ये एक्सपोनेंशियल फंक्शन जिस इक्वेशन में इन्वॉल्व हो उस इक्वेशन को भी हम चेंज कर सकते हैं quadratic form में। एक्सपोनेंशियल फंक्शन जिस इक्वेशन में इन्वॉल्व होता है इस इक्वेशन को हम कहते हैं एक्सपोनेंशियल इक्वेशन, ठीक है। फॉर एग्जांपल हमारे पास जो स्ट्रक्चर है वो इस तरह का होगा, इस तरह का हमारे पास एक इक्वेशन होगी, ठीक है। इस इक्वेशन को हम एक्सपोनेंशियल इक्वेशन भी कहते हैं क्योंकि इसमें एक्सपोनेंशियल फंक्शन इन्वॉल्व है, ठीक है। इस एक्सपोनेंशियल इक्वेशन को भी हम चेंज कर सकते हैं quadratic form में। कैसे हम चेंज करेंगे? सबसे पहले हमने इसको यहाँ पे हमारे पास ये जो टू ऑफ एक्स है इसको हम वाई कहेंगे, ठीक है। इसको सॉल्व करते हैं, इसको हमने रीराइट करना है। इस इक्वेशन को हमने रीराइट कर लिया है। अब हमने यहाँ पे टू ऑफ एक्स की जगह हम इसको रिप्लेस करेंगे वाई के साथ। यहाँ पे हमारे पास टू ऑफ एक्स को हमने वाई के साथ रिप्लेस करना है। अब हम ये वाई इधर टू ऑफ एक्स की जगह पुट करेंगे। यहाँ पे वाई आया तो इसके ऊपर, यहाँ पे ये स्क्वायर है तो ये इसके ऊपर आ जाएगा minus ten y plus four equal to zero. ये हमारे पास अब quadratic इक्वेशन वाई हो गई है। अब हम इसको सॉल्व करेंगे। quadratic इक्वेशन को जैसे सॉल्व करते हैं, सबसे पहले हम इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। यहाँ पे हम divide on two two both side करेंगे, ठीक है। जब हमने टू के ऊपर डिवाइड किया तो हमारे पास ये इक्वेशन बन गई है। अब हमने इसको फैक्टराइज करना है। फैक्टराइज जब हमने किया तो इसको माइनस फाइव वाई को ब्रेक किया है, minus four y minus y को जब हम इसको ऐड करेंगे तो माइनस फाइव वाई आएगा और जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास फोर वाई स्क्वायर आएगा, ठीक है। अब हमने इन दोनों को पेयर अप कर लेना है, फर्स्ट टू को एंड लास्ट टू को। फर्स्ट टू को जब हमने पेयर किया तो हमारे पास आ गया, यहाँ से हमने कॉमन लिया टू वाई और वाई माइनस टू आ गया हमारे पास यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ से हमने वन कॉमन लेना है, अंदर हमारे पास आ गया one y minus two equal to zero. अब यहाँ से हमने वाई माइनस टू को कॉमन करना है, यहाँ पे हमारे पास बच जाएगा two y minus one equal to zero. अब हमारे पास इन दोनों का प्रोडक्ट इक्वल टू ज़ीरो है, इट मीन्स दैट या तो y minus two equal to zero है और और two y minus one equal to zero है। It means that y equal to हमारे पास टू है और y equal to one by two है। अब हमने, हमारे पास y की दोनों वैल्यूज़ आ गई हैं। अब हमने आंसर x में लेके आना है, ठीक है? ओरिजिनल इक्वेशन में हमारे पास वेरिएबल x था, ठीक है? अब हम रिप्लेस कर लेते हैं दोबारा y, हमारे पास टू एक्स था तो हमने y की जगह टू एक्स लिख दिया इक्वल टू टू और इसी तरह आएगा, यहाँ पे भी y की जगह two x equal to one by two, ठीक है? अब हमने यहाँ पे x की वैल्यू लाने के लिए यहाँ पे हम इसको कंपेयर करेंगे, टू की power x equal to two की पावर वन और टू की power x equal to two हम ऊपर ले जाएंगे तो हमारे पास आ जाएगा टू की पावर माइनस वन। हमने दोनों की पावर कंपेयर करनी है, हमारे पास आ जाएगी पावर कंपेयर करने के बाद हमारे पास आ जाएगा x equal to one और x equal to minus one, ठीक है। It means that हमारे पास सोल्यूशन सेट आ गया। सो सोल्यूशन सेट हमारे पास आ गया one minus one comma minus one. So that is our answer. आज हमने डिस्कस की हैं टाइप फोर इक्वेशंस जिनको हम रिड्यूस करते हैं quadratic form में। In the very next video we will discuss type five equations जिसको हम रिड्यूस कर सकते हैं quadratic form में। स्टे कनेक्टेड, अल्लाह हाफिज़।